अब ये दूसरा पीस जो है, इसकी हम शलवार काटेंगे, शलवार का हमारे पास कपड़ा तो है, दो कुंदे की शलवार बनाने का, लेकिन हम आपके साथ एक कुंदे वाली शलवार जो है, वो काटने का तरीका शेर करेंगे, जितनी शलवार की लंबाई होती है, उतना exact तो एक कुंदे वाली शलवार बहुत आराम से बन जाती है, हमारे पास एक्स्ट्रा कपड़ा होगा इसके साथ, हम वो नीचे से उतार देंगे, हमारी शलवार जो है, उसकी तयार लंबाई 36 इंच है, तो हम दो इंच का, जो हमने निफा मोड़ना है, और जो कटिंग का मार और यह एक्स्ट्रा कपड़ा है, हम इसे यहां से निशान लगा कर उतार देंगे, क्योंकि जो एक कुंदे वाली शलवार बनती है, उसमें म्यानी का जवासन का कपड़ा होता है, वो एक्स्ट्रा नहीं रखा जाता, शलवार की लंबाई जो है, उसको हमने काटका इस तरह से फोल्ड कर लिया, यह पूरा इस तरह से बन जाएगा, इसमें हमने सिर्फ लंबाई मापनी है, पाकी पूरा अर्ज जो है, वो इसकी चोड़ाई रहेगी नेफे वाली साइट, यह कपड़ा जो है, हमने इस तरह से फोल्ड कर दिया है, यह इसकी लंबाई का रूप है, यह एक हिसा और यह दूसरा हिसा, और यह इसका अर्ज है, जो चोड़ाई है, यह इस रूप है, हम इस रूप पर यह शलवार की लंबाई का निशान लगाएंगे। निशान लगा रहुग आ यहां भी 9 पर निशान लगाने कि इस तरह क्पड़ें को फोल्ड करेंगे आपने सकत तिरचार पॉड करने के लिए हम पांच की और इसके बिल्कुल लिए और सिस्के बिल्कुन जा ये बिल्कुल τम की आि से चाहिए और इस तरह कार्णे और इस तैंकी यहां से कटिंग करनी है इस तरह से आप देखें तो इसकी कुछ यह शकल बन लिया है शलवार की अब हम इसकी यहां से पूरी जो तिर्ची है इस रेव में इसकी कटिंग कर देंगे कि आप चाहें तो इस पर यहां पर इस्ति भी फेड़ सकते हैं लेकिन चुंके यह कॉटन का कपड़ा है और हमारा एक्सपीजियंस है तो इस वजह से हम इसे बग्यार इस्ति की यही काट रही है अब हमने यह पूरा काट लिया है यहां तक अब हमने इसकी इस तरह से कटिंग कर लिया है अब हम इसको उठाएंगे और इसको इसी जो नीचे वाला कपड़ा है इसी की शेप पर इस तरह बिल्कुल सीधा करके रख लेंगे अब हमने जो ऊबखर कंट दा था उसको नीचे वाले कपड़े की शेप इसी तरह से रख लिए यह पांचि वाली साइड है और उपर जो है वह आस और आंचिर से वाले शाइड और जो है उप grab हने किस कतिंग करनी है अब सोता वेकितिन गणतपो इसको अब सरे अवुषेम्ट करें वाहन पर सतरुनु जींपों, लगा सब्सक्राइब को सब्सक्राइब की सथिर्थ अगए यहाँ पर कितिन हम सीधी लाइन लगाएंगे यह इस जगा पर और से इस जगा पर और इसकी हम कटिंग कर देंगे कि अब हमने जो 17 इंच का यह निशान लगा है यह लंबाई का इसको हम बिल्कुल सीधा काट देंगे कि अब हो गई है इसका हमारी यहां से बिल्कुल ब्राबर है अगर आप कि यहां से कुई फरक आया तो आप उसकी अपने हिसाब से कटिंग कर सकते हैं है मैं दोपी सुपर वाले जिर्च यह दोनों अलैहता है विए चांप के कंदे हैं और इसके नीचे वाले भी कंदे ही जिए वार काम कपड़े में यार हो जाती है और यह उपर से जुड़ा हुआ है इससे यह मिस तरह से खोल कर दर्वियान से काट देंगे इसके पूरी cutting हो गई है, इसके ये दो नीचे कुंदे जुड़े हमें पांचों के साथ ही, वहां सलाई की जरुरत नहीं और ये दो कंदे हम इसके साथ जुड़ेंगे और ये नेफा है इस साइड पर, और ये नीचे पांचों वाली वो साइड है, जब हम इस ती सलाई वो भी हम आपके साथ शेयर करेंगे कि किस तरह से करते हैं इसकी स्लाइबी काफी सिंपल है अब हम इसकी जो स्कीचिंग है वो आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में शेयर करेंगे उमीद है कि आपको हमारी ये वीडियो पसंद आएगी शुक्रिया